मेष पॉजिटिव, आज आप लोगों की मदद और सेवा भी कर सकते हैं। कामकाज के सकारात्मक परिणाम भी मिल जाएंगे। आप नियम कानून और अपनी जिम्मेदारियों को लेकर समर्पित हो सकते हैं। आप सही योजनाएं बनाएंगे और सही दिशा में आगे कदम बढ़ाएंगे। आज आप अपने कुछ पुराने और अच्छे दोस्तों से कांटेक्ट करने की कोशिश कर सकते हैं, उसमें सफल भी हो सकते हैं। आपको जो सलाह और जानकारी मिलेगी वह आपके लिए बहुत काम की साबित होगी। आपका पूरा ध्यान आगे बढ़ने में रहेगा। आप बहुत उदारमन भी रहेंगे। दूसरों की सहायता और दूसरों से समझौता करने का कोई मौका नहीं चूकेंगे। नए काम शुरू होने के योग बन रहे हैं। नेगेटिव परिवार के लोगों की फरमाइश पूरा करने में आपका काफी समय निकल सकता है। आज आप अपने बहुत से कामों को पूरा समय नहीं दे पाएंगे। छोटी मोटी बीमारियां आपको तकलीफ दे सकती है। थोड़ा सावधान रहें। कठोर भाषा का प्रयोग ना करें। खुद पर नियंत्रण रखें। खर्च ज्यादा हो सकता है। क्या करें? पपीता खाएं। लव, आज इस राशि के अविवाहित लोग जो प्यार का इजहार करना चाहते हैं उनके लिए दिन अच्छा है। दिल की बात कह दें। बस वाणी पर संयम रखें और पार्टनर के साथ व्यवहार सावधानी से करें। करियर कार्यक्षेत्र में अचानक विवाद होने के भी योग बन रहे हैं। मेष राशि के लोग आज सावधान रहें। पुराने कागज या फाइल से आपको परेशानी हो सकती है। स्टूडेंट्स के तनाव से परेशान होंगे, लेकिन बाद में सफलता मिल जाएगी। हेल्थ, छोटी मोटी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। वृष पॉजिटिव, आप लगभग हर काम में सफल हो सकते हैं। लगभग सभी लोगों को प्रभावित करने में भी आपको सफलता मिल सकती है। पुरानी समस्याओं का समाधान मिल सकता है। अचानक पैतृक संपत्ति से जुड़ा फायदा और पुराने लाभ सामने आ सकते हैं। रहस्यमय और गुप्त विद्याओं को जानने की उत्सुकता रहेगी। धार्मिक कामों में मन लगेगा। संतान से मदद मिल सकती है। नौकरी में सफलता मिलेगी। भौतिक सुख सुविधाएं मिलेंगी और धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। आज आपको जमीन से भी फायदा हो सकता है। आपका पूरा ध्यान निवेश, उधार पैसों और बचत के मामलों पर रहेगा। आप अपने खर्च, आमदनी और देनदारियों पर नए सिरे से विचार करें। किसी उलझे हुए मामले का समाधान आज आपको मिल सकता है। नेगेटिव, आप कोई हैरत अंगेज काम करने की कोशिश ना करें। अपने करियर को लेकर आपके मन में जो चिंताएं हैं आज आपको उन पर विचार करना होगा। आप कोई यात्रा करते हैं तो कष्ट भी हो सकता है। आज आप अन्य लोगों के साथ बातचीत के दौरान सावधानी रखें। क्या करें? काले तिल दान दें।
लव लव लाइफ के मामलों में आज आप कुछ ज्यादा ही संवेदनशील भी हो सकते हैं। जरा सी बात भी आपको चुभ सकती है। पार्टनर के साथ समय आसानी से बीत जाएगा। आज आप एक दूसरे से वादे करेंगे। करियर पदोन्नति के अवसर भी सामने आ सकते हैं। आपको किस्मत का साथ मिल सकता है। आज आपको कंप्यूटर या इंटरनेट संबंधी परेशानी हो सकती है। पढ़ाई में कुछ रुकावटें आ सकती हैं। हेल्थ, आज आपकी सेहत में सुधार हो सकता है। गंभीर रोगों से पीड़ित लोगों के लिए समय नाजुक है। मिथुन पॉजिटिव, कोई व्यक्ति आपको अपनी गोपनीय बातें बता सकता है। आपको उसे गोपनीय ही रखना होगा। अपने जीवन साथी या किसी और बेहद करीबी व्यक्ति के साथ आपकी लंबी बात हो सकती है। पिछले दिनों में किए गए किसी निवेश या अच्छे काम का नतीजा आज आपके फेवर में हो सकता है। यह नतीजा पैसों के रूप में भी आपको मिल सकता है। आप नई चुनौतियों के लिए पूरी तरह तैयार हो जाएंगे। अपनी क्षमता साबित करने के लिए अच्छा समय है। पैतृक संपत्ति के मामले आज सुलझ सकते हैं। नेगेटिव, आपके सामने नई चुनौतियां भी आ सकती हैं। आपका ज्यादातर समय उन लोगों के साथ निकल सकता है जो आपका भला कम और बुरा ज्यादा कर सकते हैं। एक तरफा सोच आज आपको परेशानी में डाल सकती है। आप खुद को झूठी दिलासा देने से बचें। वाणी पर संयम रखें। दुश्मनों से परेशान हो सकते हैं। आप अपनी सेहत को लेकर सावधान रहें। आपके लिए दिन थोड़ा परेशानियों वाला हो सकता है। आज आप कोई नया काम करने से बचें। नौकरी में काम ज्यादा होने से आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। क्या करें, बालों में थोड़ा सा काजल लगा लें। लव, आज आपको लव लाइफ के संबंध में कोई बड़ा फैसला लेना पड़ सकता है। जो भी फैसला लेंगे वह आसानी से बदल नहीं सकेगा, यह ध्यान रखें। करियर, पैतृक संपत्ति से फायदा होने के योग बन रहे हैं। आज कोई नया काम शुरू ना करें। किसी को उधार पैसा ना दें। स्टूडेंट्स को सीनियर्स का सहयोग मिलेगा। हेल्थ, आज अपनी सेहत को लेकर सावधान रहें। कोई पुराना रोग आपको फिर परेशान कर सकता है। कर्क पॉजिटिव, पैसों की स्थिति में जल्दी ही कुछ अच्छे सुधार होने के योग हैं। पैसों से जुड़ा कोई बड़ा सौदा हो सकता है। छोटे और सरल काम से शुरुआत करेंगे तो ज्यादा सफलता मिल सकती है। आज आपको लोगों से पूरा समर्थन मिलेगा। लोग आपकी मदद करने के लिए तैयार रहेंगे। आपको अपनी कोशिशों के लिए पुरस्कार और तारीफ मिल सकती है। आपकी सच बुद्धि कारगर साबित हो सकती है। अपने विचार व्यक्त करने में और दूसरों को अपनी बातों से सहमत कराने में आप बहुत हद तक सफल हो सकते हैं। अपने आप पर और आने वाले समय पर भरोसा रखें। किस्मत के प्रभाव से जो भी होगा आपके ही फेवर में होगा। धन के लिए अच्छे संकेत मिल सकते हैं।
इनकम के मामलों में आप अच्छी स्थिति में रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में सुख मिलेगा। बिजनेस में आपको हर तरफ से सहायता मिल सकती है। आपका मन प्रसन्न रहेगा। नेगेटिव रोजमर्रा के कुछ कामों में आपका मन नहीं लगेगा। कुछ बातें आज आपको परेशान कर सकती हैं। कुछ लोग आपके लिए परेशानी पैदा करने से नहीं चूकेंगे। पुरानी बातें आपके दिमाग में चलती रहेगी। क्या करें? आटे की गोलियां बनाकर नदी या तालाब में डालें। लव लव प्रपोजल भेजना चाहते हैं तो दे दें। समय अच्छा है, सफलता मिल सकती है। आज आपका पूरा ध्यान अपने संबंधों पर केंद्रित रहेगा। करियर अधिकारियों से मदद मिल सकती है। नए व्यापारिक संबंध भी बन सकते हैं। स्टूडेंट्स को मेहनत के बावजूद कम परिणाम मिलेंगे। कुछ स्टूडेंट्स का मूड भी खराब हो सकता है। हेल्थ जोड़ों का दर्द परेशान कर सकता है। आज सावधान रहना चाहिए। सिंह पॉजिटिव अधिकारियों को संभालना और समस्याएं सुलझाना आपके लिए आसान हो सकता है। जो भी काम करें दूसरों के साथ सहयोग और टीम वर्क से करें। आपके सामने रिश्तों और पार्टनरशिप के कुछ मामले बहुत खास रहेंगे। आपने समझदारी से काम लिया तो इन्हीं के दम पर ही आपको काफी अच्छे नतीजे और पुरस्कार मिल सकते हैं। रूठे हुए दोस्त या किसी साथी को आप मना लेंगे। आज आप जीवन साथी की अपेक्षाएं भी पूरी करेंगे। न्यायालयीन मामलों में आपको सफलता मिल सकती है। मनोरंजन के कुछ अवसर अचानक मिल सकते हैं। जो नहीं सोचा वो काम भी पूरा हो जाएगा। मामा पक्ष से आज आपको सहयोग मिल सकता है। नेगेटिव कई तरह की बातें दिमाग में चलने से आप अपने काम पर पूरी तरह मन नहीं लगा पाएंगे। आप किसी पर पूरा भरोसा करेंगे तो धोखा भी हो सकता है। आप कुछ कामों के नतीजों को लेकर असंतुष्ट भी हो सकते हैं। आज आप अपने जरूरी कामों में जल्दबाजी ना करें। आपको किसी तरह के दबाव में काम करना पड़ सकता है। आपको वाहनों और मशीनों से भी सावधान रहना चाहिए। कोई काम करते करते आपको चोट भी लग सकती है। क्या करें? लौंग लाल कपड़े में बांधकर अपने साथ रखें। लव विवाह प्रस्ताव भेजना चाहते हैं तो रुक जाएं। जल्दबाजी करना भी ठीक नहीं है। आप आज लोगों से मिलेंगे और आपकी मुलाकात आज सफल भी होगी। करियर आज कार्यक्षेत्र में परेशान हो सकते हैं। किसी को उधार ना दें। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा। पुराने दुश्मन आज आपके दोस्त बन सकते हैं। पहल आपको ही करनी पड़ेगी। हेल्थ मानसिक तनाव हो सकता है। पेट संबंधी परेशानी भी हो सकती है।
कन्या पॉजिटिव समय पर मदद मिलती रहेगी। भाइयों और दोस्तों से भी सहयोग मिलेगा। गोचर कुंडली में चंद्रमा पांचवें भाव में है, इससे अचानक धन लाभ हो सकता है। ऑफिस और परिवार में कुछ बदलाव भी महसूस हो सकते हैं। आज आपके सामने आगे बढ़ने के कई नए मौके आ सकते हैं। आप अपनी काम की बातों पर ध्यान दें। दूसरों की खातिर भी आपको कुछ त्याग करना पड़ सकता है। ये त्याग आने वाले समय में आपके लिए फायदेमंद भी हो सकता है। रोजमर्रा के कामों में फायदा मिलेगा। ऑफिस में अपने चलते काम और बकाया काम की जांच कर लें। कोई इस बारे में पूछ सकता है। आपके कामों से सभी खुश रहेंगे। संतान की मदद मिल सकती है। संतान के मामलों में भी कोई अच्छी खबर मिल सकती है। नेगेटिव आज अपनी ही गलतियों से, खासकर आलस्य और लेटलतीफी के कारण आप किसी समस्या में फंस सकते हैं। कोई अधिकारी या परिवार का बुजुर्ग आपके लिए परेशानी की स्थिति पैदा कर सकता है। सोचे हुए कुछ काम नहीं हो पाएंगे। कोई पुरानी बात याद आने से भी थोड़ी देर के लिए आपका मूड खराब हो सकता है। कुछ मामलों को लेकर मन में भ्रम और अनिश्चितता का माहौल रहेगा। घर से ऑफिस आने जाने में थोड़ी समस्या महसूस हो सकती है। वाहन सावधानी से चलाएं और हर स्थिति में विनम्र बने रहें। आज आपको खान पान पर भी कंट्रोल रखें। क्या करें, सूजी का हलवा खाएं। लव पार्टनर आपकी हर बात समझेगा और आपसे सलाह लेगा। प्यार के लिए आज आपको समय मिलेगा। लव लाइफ अच्छी रहेगी। पार्टनर को अचानक खुशी मिल सकती है। करियर, कार्यक्षेत्र और बिजनेस में थोड़े सावधान रहें। स्टूडेंट्स पर पढ़ाई का दबाव रहेगा। पढ़ाई में मन नहीं लग पाएगा और आलस्य से भी परेशान हो सकते हैं। एकाग्र होने की कोशिश करें। हेल्थ, सिर दर्द और बदन दर्द से परेशान रहेंगे। कोई चीज कहीं रख कर भूल भी सकते हैं। तुला पॉजिटिव ऑफिस में दूसरों के विवादों का निपटारा कर सकते हैं। आपका रवैया और सोच सकारात्मक रहेगी। दूसरों के प्रेम और समर्थन के दम पर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। परिवार और संतान को समय देना होगा। अपना व्यवहार अच्छा रखें। आज आप जो भी कुछ करें बहुत शांति से और सोच समझ कर ही करें। अन्य मामलों में आप दूसरों को अपनी बात से सहमत कराने में बहुत हद तक सफल हो जाएंगे। विषम परिस्थितियां आपको ज्यादा प्रभावित नहीं कर पाएंगी। नेगेटिव किस्मत का साथ तो कुछ कम ही मिलेगा। गोचर कुंडली के चौथे भाव में चंद्रमा होने से संवेदनशील मामलों में किसी भी तरह की रिस्क ना लें। आज अगर आप किसी की गोपनीय बातें जान गए हो तो वे बातें किसी को भी ना बताएं, वरना परेशानी हो सकती है। इस प्रकार के रहस्य मन में ही बनाए रखें। आपको किसी चीज की जल्दी रहेगी। जल्दबाजी से नुकसान भी हो सकता है, सावधान रहें। नौकरी में स्थिति अच्छी नहीं रहेगी। घर परिवार की भी समस्या रहेगी। आज पैसों के काम में आप सावधान रहें। क्या करें, हरे कपड़े में मूंग रखकर गणेश मंदिर में दान दें।
लव, आपके निजी जीवन में कोई बड़ी बात उलझ सकती है। शांति से किसी मामले को निपटा लें, वरना परेशान हो सकते हैं। अपना मूड ठीक करें, समस्याओं पर सीधी लेकिन सकारात्मक सोच से बात करें। करियर साझेदारी के बिजनेस में बड़ा फायदा मिलने के योग है। हल्के विषयों की पढ़ाई में मन लगेगा। ग्लैमर और फैशन डिजाइनिंग से जुड़े छात्रों को अच्छी सफलता मिल सकती है। हेल्थ, आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी, सुख मिलेगा। वृश्चिक पॉजिटिव, पैसों की कोई चिंता खत्म हो सकती है। आपको उम्मीद की किरण नजर आने लगेगी। धन लाभ होता है तो आप सबसे पहले अपना उधार चुका देंगे। आज मिलने वाले पैसों का निवेश कुछ इस तरह करेंगे जिससे भविष्य में आपको फायदा हो जाएगा। नया मकान लेना या मकान बदलना चाहते हैं तो आज से कोशिशें शुरू कर दें। बिजनेस करने वाले लोगों को विशेष सफलता मिल सकती है। आप आज कोई बड़ा सौदा भी कर सकते हैं। शारीरिक तथा मानसिक तनाव महसूस नहीं होगा। दोस्तों और भाइयों से समय पर मदद मिलेगी। जिस काम में मेहनत करेंगे वह काम जल्दी ही पूरा होगा और उनसे आपको धन लाभ भी होगा। दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी महत्वपूर्ण फैसले के लिए आपकी सलाह भी ली जा सकती है। नेगेटिव, आज आपके तेवर कुछ ज्यादा ही सख्त हो सकते हैं, जिससे लोग आपसे दूर हो सकते हैं। सावधान रहें, कल्पना छोड़कर वास्तविकता में रहें। कुछ काम समय से पूरे नहीं हो पाने से आप अच्छे मौके भी गंवा सकते हैं। क्या करें, फालतू पानी ना बहाएं। पीने के लिए गिलास में उतना ही पानी लें जितनी जरूरत हो। लव, आज आप ज्यादा ही संवेदनशील हो सकते हैं और किसी की बात को गलत समझ सकते हैं। आज खुद पर नियंत्रण रखें। समस्या पर किसी से बात करें। करियर, कोई बड़ा या जोखिम भरा फैसला ना लें। कोई खबर मिलेगी जो ना बहुत अच्छी है ना बुरी, लेकिन आने वाले समय में महत्वपूर्ण हो जाएगी। आज मेहनत से सफलता तो मिलेगी, लेकिन हो सकता है मेहनत के लिहाज से फल थोड़ा कम भी मिल सकता है। हेल्थ एसिडिटी से परेशान हो सकते हैं, सावधान रहें। धनु पॉजिटिव, बिजनेस में पैसों से जुड़ा फायदा मिलेगा। करियर में अच्छा खासा बदलाव हो सकता है जो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। करियर में आपने जो भी अनुभव हासिल किया है, आज आप उसका उपयोग अपने निजी जीवन में कर सकते हैं। नजदीकी लोगों के साथ महत्वपूर्ण मामलों पर बातचीत हो सकती है। आप सारे मसलों को सुलझाने में सफल रहेंगे। पैसों के मामलों में आप काफी चतुर साबित हो सकते हैं। आज आप काफी व्यस्त हो सकते हैं और आपको एक के बाद एक नई चुनौतियां या नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। नेगेटिव, कुछ लोग आपसे अजीब व्यवहार कर सकते हैं। एक बार में एक से ज्यादा काम हाथ में न लें, वरना खुद को फंसा हुआ महसूस कर सकते हैं। आज के कामों को लेकर आपकी प्लानिंग कमजोर हो सकती है। कर्मचारियों से समस्या हो सकती है। शारीरिक परेशानी के कारण आत्मविश्वास में भी कमी आ सकती है।
दुश्मन आपके खिलाफ प्रचार करने की कोशिश कर सकते हैं। क्या करें? लाल चंदन पानी में मिलाकर सूर्य को जल चढ़ाएं। लव आप अकेलापन भी महसूस कर सकते हैं। पार्टनर के लिए पैसा खर्चा करना पड़ेगा, लेकिन आपको धन लाभ भी हो सकता है। पार्टनर से कोई बड़ा वादा ना करें, ना ही किसी नए संबंध की ओर बढ़े। करियर कर्मचारियों और सहयोगियों से परेशानी खत्म हो सकती है। ऑफिस में दिन आपके लिए ठीक रहेगा। इस राशि के कुछ छात्रों के लिए दिन थोड़ी परेशानियों वाला भी हो सकता है। हेल्थ पुराने रोग परेशान कर सकते हैं, सावधान रहें। मकर पॉजिटिव चंद्रमा आपकी ही राशि में रहेगा। पैसों का दबाव खत्म हो जाएगा, राहत मिलने लगेगी। पैसों के क्षेत्र में कुछ अच्छे मौके आज आपको मिल सकते हैं। आपको कुछ खास अनुभूतियां और पूर्वाभास भी होगा। मन की चिंताएं खत्म हो सकती है। परिवार या ससुराल के सदस्यों के साथ व्यवहार में अपने मन पर विश्वास रखें। आप कठिन स्थिति का सामना पूरे दृढ़ निश्चय से करेंगे। सेहत अच्छी रहेगी। किसी खास काम की पूरी तैयारी कर चुके हैं तो सफलता निश्चित ही मिल जाएगी। धैर्य रखें। आपका बिजनेस भी बढ़ सकता है। बिजनेस और नौकरी में सफलता मिलेगी। विपरीत लिंग वाले लोगों के प्रति आकर्षण होगा। दाम्पत्य जीवन में भी खुशियां रहेंगी। आज आप ज्यादातर मामलों में सफल रहेंगे। कुछ वादे और सौदे आज आपको करने पड़ सकते हैं जो अचानक ही होंगे। नेगेटिव अपने कामकाज को लेकर थोड़ी सावधानी रखें। किसी व्यक्ति की फालतू बातों का सामना भी करना पड़ सकता है। आज आप फालतू और ज्यादा खर्चा करने की आदत पर कंट्रोल करें। आज किसी काम में ज्यादा ही समय, मेहनत और पैसा लगाना पड़ सकता है। क्या करें? गणेश जी को दूर्वा और गुड़ चढ़ाएं। लव आज आपकी भावनाओं का स्तर बढ़ेगा और अपने एक्सप्रेशंस पर कंट्रोल नहीं रहेगा। आपका साथी आपकी मनोदशा समझ जाएगा। पार्टनर से सहयोग और सरप्राइज मिलेगा। करियर, बिजनेस और कार्यक्षेत्र में अच्छा फायदा मिल सकता है। पार्टनर मददगार रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा। टेस्ट या कोई एग्जाम है तो उसमें सफलता मिल सकती है। हेल्थ सेहत आज अच्छी रहेगी। पुराने रोग खत्म होंगे। कुंभ पॉजिटिव अधिकारियों से मेलजोल बढ़ेगा। इनकम और खर्चे की स्थिति संतुलित रहेगी। आप दोस्तों और परिवार के सदस्यों से तालमेल बनाएं। आप लोगों के साथ मिलकर धन कमाने के अच्छे मौके तैयार कर सकते हैं। सेहत के लिहाज से समय थोड़ा ठीक रहेगा।
जीवन के प्रति आपका नजरिया सकारात्मक रहेगा। नई कला, साहित्य और संगीत में आपकी रुचि होगी। नेगेटिव, आज आप अकेले कोशिश करेंगे तो कोई अच्छा खासा मौका भी हाथ से छूट सकता है। राजनीति और धन से जुड़े मामलों पर किसी के साथ बहस में न उलझे, दौड़ भाग करनी पड़ सकती है। आज आपकी छोटी सोच आपको ही शर्मिंदा भी करवा सकती है। लेन देन में जोखिम ना लें। क्या करें? सफेद फूल सफेद कपड़े में बांधकर अपने साथ रखें। लव, किसी बात या विषय पर पार्टनर को आपके रिएक्शन का इंतजार रहेगा। आज कुछ संबंधों में बदलाव की इच्छा भी हो सकती है। आज आप नए प्रेम संबंधों को वहीं स्थगित कर पुराने संबंधों पर फिर से ध्यान देंगे। करियर, पुराने निवेश से धन लाभ होने के योग बन रहे हैं। स्टूडेंट्स को तनाव रहेगा। हेल्थ, सेहत के लिहाज से दिन बहुत अच्छा रहेगा। मीन पॉजिटिव, मीन राशि वालों के लिए दिन अच्छा है। पैसों से जुड़ा कोई अच्छा फायदा हो सकता है। नौकरी धंधे के क्षेत्र में कोई अच्छी खबर भी मिल सकती है। सुस्ती महसूस करने के बावजूद महज मानसिक ऊर्जा के दम पर आज आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। जरूरी काम आप आज ही निपटाएंगे। दूसरों की मदद करने का कोई मौका ना गंवाए। सोचे हुए कामों में सफलता मिल सकती है। आपके आसपास का वातावरण भी सुखद हो सकता है। आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। जीवन साथी से अपेक्षाएं कुछ ज्यादा रहेगी। सामाजिक प्रतिष्ठा आज बढ़ सकती है। माता पिता का आशीर्वाद लें, आपका आकर्षण बढ़ेगा। नेगेटिव, एक्स्ट्रा मेहनत भी करनी पड़ सकती है। नई नौकरी का माहौल आपको ज्यादा रास नहीं आएगा। कुछ बातें आपको समझ नहीं आएंगी और आपकी इच्छा अनुसार काम नहीं होने के कारण आपका मूड भी बिगड़ सकता है। आप जरूरत से ज्यादा भावुक भी हो सकते हैं। यह स्थिति आपके लिए अच्छी नहीं रहेगी। क्या करें? सिक्का किसी भी मंदिर के बाहर बैठे गरीब को दें। लव, जीवन साथी से अपने दिल की बात शेयर करेंगे। आज आपका जीवन साथी आपकी किसी भी बात के लिए तुरंत सहमत भी हो सकता है। करियर, कार्यक्षेत्र और बिजनेस से जुड़े साथियों से अच्छा सहयोग मिल सकता है। आपके रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। किसी तरह की परीक्षा की तैयारी करने वाले लोगों के लिए दिन अच्छा रहेगा। हेल्थ, पेट के रोग होने के योग हैं, ध्यान रखें।